नमस्कार दोस्तों, इनकी वर्तमान आयु 52 इयर्स है और इनकी वाइफ ने यह हाथ भेजा है और लिखा है, मेरे हस्बैंड पॉलिटिक्स में है पर चुनाव कभी नहीं लड़े और ना लड़ने मिला। रीजनल पार्टी में ये पद पर है। मेरा प्रॉब्लम है, मुझे उनसे कभी सिंगल पैसा हाथ में नहीं आया और इस तरह का इनका प्रॉब्लम है। और कोई पॉलिटिकल गेन मिलेगा कि नहीं, इनके सवाल है, वो बाद में लेते हैं हम। सत्रह साल से कोई जॉब में नहीं है। अब 52 में से अगर हम सत्रह साल को निकालें तो लगभग 35 की एज होती है। 35 की एज से एक कोई जॉब नहीं है और इनके पास थोड़ी प्रॉपर्टी थी, वो भी इनसे बिक गई है, आधी तो, और आधी है, और अभी तक खुद का घर नहीं है। कब कमाएंगे, खुद का घर कब बनेगा, बच्चों को अच्छा जॉब मिलेगा। फोर्थ सवाल है, पॉलिटिक्स फील्ड कैसा रहेगा, कभी एमएलए बन पाएंगे यानी एमएलसी। अब एमएलसी मतलब म्यूनसिपालिटी होता है, एमएलसी, एमएलए या एमएलसी या नगर पालिका, मुझे इसका इंग्लिश का पूरा मतलब नहीं मालूम है, बन पाएंगे। इतने सारे सवाल हैं। अब ये पाम जब मेरे पास आया, मैं कम से कम एक घंटा हो गया, आज वीडियो भी एक आध दो वीडियो कम बन सकते हैं कि मुझे ये पाम में बहुत कुछ देखना था। इनके बहुत सारे फोटोग्राफ्स थे आपके सामने, तो मैं तीन फोटोग्राफ्स लेकर ही आऊँगा, पर मेरा एक घंटे से ऊपर का समय इस पाम को रीड करने में गया। इनके सन माउंट पर एक fish sign है, वो मैं आपको दिखा भी दूं। अब मैं कई वीडियो में कह चुका हूं कि व्यक्ति के जीवन में जब सन माउंट पे fish sign होती है तो उनका पॉलिटिक्स की ओर झुकाव होता ही है, या सरकार की ओर, गवर्नमेंट सप्लाई कहो, किसी न किसी तरह व्यक्ति का रुझान सरकार या पॉलिटिक्स से आता है। 70-80% लोगों के जीवन में मैंने देखा है जिनके हाथ में fish sign होती है, और ये साइन पैसा भी खूब देती है। अब व्यक्ति पैसा नहीं कमा पा रहा है, उनके तो fish sign वालों के भी मैंने कई वीडियो में बताया कि ये माइनस पॉइंट होता है तो पैसा नहीं कमाता। पर इनका जो सवाल था, क्या एमएलसी बन पाएंगे, तो मेरे एक जान पहचान वाले जो पामिस्ट्री चैनल के कारण ही मेरे संपर्क में आए, जिन्होंने बीच में मुझे एक रिसर्च करके दिया था कि कोई व्यक्ति यूपीएससी में कब पास होता है, क्या ऐसी साइन होती है कि वो यूपीएससी में क्लियर होता है या बड़े सरकारी पद पर पहुंचता है। तो उनके बारे में उनका रिसर्च था। उस वीडियो के डालने के बाद एक दो लोग मेरे संपर्क में भी आए जो ऑलरेडी यूपीएससी क्रैक कर चुके थे, और दो से तीन लोग आए, उनके सबके हाथ में जो रिसर्च था वो सिद्ध हो रहा था, क्योंकि मैंने वीडियो में बताया भी था कि इस तरह की साइनें होती है तो उस समय मिलता है, और किसी के पास हो तो मुझे कृपया भेजे। तो लगभग तीन लोगों ने संपर्क किया, तीनों के हाथ में वो सारी साइनें थी जो उस रिसर्च में था। अब ये पॉलिटिकल बैकग्राउंड से जो रिसर्च कर रहे हैं इस चीज़ में, वो पॉलिटिकल बैकग्राउंड से ही, यानी उनके पिता बड़े नेता है पार्टी के, तो उनके आसपास इस तरह के लोग भी होते हैं, तो उनके लिए रिसर्च करना बहुत आसान होता है। उन्होंने पॉलिटिक्स में जो सफलता के अंदर दो चीज़ें बताई। एक तो यहाँ पर जो मैं फेम की साइन बोलता हूँ वो होती है, वो इनका रिसर्च बता रहा है। एक यहाँ पर ये जो शनि की उंगली और जिसको मैं अलग तरह का धार्मिक रुझान होता है, इस तरह की चीज अगर गुरु की तरफ झुकती है इस तरह की साइन, तो पॉलिटिकल पद मिलता है, पर उनको चुनाव लड़ने नहीं मिलता, बड़े पोस्ट पर पहुंचते। और यही मछली जब थोड़ी सी शनि पर्वत के और गुरु पर्वत के बीच में होती है, जितनी बड़ी उतनी ज्यादा देर वो पॉलिटिक्स में रहता है। और उन्होंने गूगल से भी बड़े-बड़े नेताओं के फोटो भेजे, और लगभग जैसे मैं नाम लूं, रामविलास पासवान, राजनाथ सिंह, मुलायम सिंह, ऐसे ऐसे जो सालों से पॉलिटिक्स में, प्रणब मुखर्जी, उनके सबके हाथों में उन्होंने गूगल से मुझे भेजी फोटोग्राफ, उसमें सबके हाथों में इतनी बड़ी साइन थी वहां दोनों पर्वत के बीच में। हाँ, सन माउंट की fish sign जब फोटोग्राफ लेते तो वो नहीं आती, क्योंकि वो बहुत बारीक होती है, वो उस फोटोग्राफ में नहीं आती। पर एक जनरली ये मेरा तजुर्बा है कि हर पॉलिटिशियन के हाथ में सन माउंट पे fish sign होती ही है, ये तो सनातन सत्य है, वो इनके भी हाथ में है। पर बाकी की साइन है एक भी नहीं है, पर इनके पास पॉलिटिकल पद है। तो इनके यहाँ पर इनकी वाइफ ने मुझे यहाँ पर एक जुपिटर पर एक fish sign देखी, तो ये पॉलिटिकल पद दिलाती। एक और रिसर्च उनका है कि कहीं ना कहीं यहाँ पर इस तरह की साइन आती है, यहाँ पर भी उस समय भी पॉलिटिकल गेन मिलता है, ये भी इनका रिसर्च है। तो ये सारे चीजें हैं, इसमें से केवल इनके हाथ में सन माउंट में है और पॉलिटिकल पद के है। तो मुझे नहीं लगता कि इनको, हाँ उस परिवर्तन में ये सारी चीजें आ जाएगी तो हो सकता है, देखो साइनें बदलती रहती है जीवन में, पामिस्ट्री है बदलती रहती है, तो उस समय कहीं ना कहीं इनके जीवन में बदलाव आएगा। पर वर्तमान समय में ये स्थिति नहीं है और ना ही फाइनेंशियल स्थिति में जो सुधार होने वाला उसके बारे में भी मैं डिस्कस करूंगा कि कब से सुधार होगा। अब इतनी अच्छी साइन होने के बावजूद व्यक्ति कमा नहीं पाता, तो fish sign वालों को दो ही माइनस पॉइंट परेशान करते, एक तो सूजन भरी फेट लाइन और कोई mind line पर यव आ जाए, ये दो साइन उनको परेशान करती है, ग्रोथ नहीं देती। राहु रेखा है, कोई फर्क नहीं पड़ता इतना ज्यादा उनके जीवन में। हाँ, धन रेखा पर कट है तो वो नॉर्मल एक समय उनको घाटा जाता है, उसके बाद वापस जीवन नॉर्मल हो जाता है। पर दो चीजें, सूजन भरी अगर धन रेखा है और mind line पर यव साइन है, तो उसके जीवन में प्रॉब्लम आती ही है, आर्थिक रूप से उनको कष्ट उठाना ही पड़ता है, ग्रोथ नील बटा नील होती है। दो तीन दिन पहले भी इसी तरह के व्यक्ति मेरे जीवन में आए, टच में आए, जान पहचान वाले थे, वो भी पॉलिटिक्स में, बड़े-बड़े नेताओं के साथ स्टेज पर खड़ा रहने मिलता है, पर उनको अभी तक लड़ने नहीं मिला और उनके फेट लाइन पर भी सूजन चालू हो गई और जब से चालू हुई उनके जीवन में भी डिस्टर्बेंस चालू हो गया। तो ये सारी चीजें तो है। तो फिलहाल इनके हाथ में पॉलिटिकल पद के सिवा कोई ऐसी साइन नहीं है जो इनको एमएलसी या एमएलए या एमपी बनाने की ओर इशारा जाता। हाँ, पॉलिटिकल पद मिलेगा। रहा सवाल आर्थिक, तो वो फोटो भी है, उस पर भी हम देखने की कोशिश करेंगे कि इनके जीवन में कब से आएगा बदलाव, और जब भी आएगा बड़े पैमाने पर आएगा, सारा ब्याज समेत सारा वसूल हो जाएगा, क्योंकि इस तरह की शुभ साइन है। अब जीवन में इनके जो जो घटनाएं घटी है, इनकी वाइफ ने वो भी थोड़ी लिख कर बैठी है, भेजी है, तो उसके बारे में भी ऐसा क्यों हुआ, क्या हुआ, किस कारण से हुआ, उसका भी हम डिस्कशन करेंगे। तो ये अगर कोई पामिस्ट्री का इंटरेस्टेड व्यक्ति है और ये वीडियो देखता होगा तो हंड्रेड परसेंट उसे इस वीडियो में बहुत कुछ सीखने मिलेगा।
और कैसी कैसी चीज़ें होती है कि शुभ साइन होने के बावजूद भी व्यक्ति के जीवन में प्रॉब्लम आती है आर्थिक रूप से, ये भी एक देखने वाली चीज़ है। और लंबे समय तक है इनके हाथ में, ऐसा नहीं जो सत्रह साल का सब्जेक्ट बताया वो भी दिख रहा है। तो ये सारी चीज़ों पर हम प्रकाश डालेंगे इनके हाथ में। अब इनका पूरा पाम पहले लेते, एक एक करके, जैसे नॉर्मल एनालिसिस करते वहाँ से शुरुआत करते। जब यहाँ पर सी इस तरह की रेखा बने तो ऐसे लोग समझदार होते और जीवन में जो भी अपॉर्चुनिटी मिलती है उसे ग्रैब करते। पर पामिस्ट्री में जब पूरा समीकरण साथ में बैठते तभी अच्छे सुर निकलते। ये एक बेसिक स्वभाव हो गया। हाथ स्क्वेरिश है तो व्यक्ति मेहनती होता है। फर्स्ट फैलेंज भी नुकीला है, सेकंड फैलेंज भी अच्छा है, लॉजिक के साथ बात करने में भी एक्सपर्ट होंगे, प्लस अंगूठा भी अच्छा है, तो अंगूठा भी व्यक्तित्व अच्छा दिखा रहा है। तो ये सारे गुण तो है इनके पास। इनके जो फैलेंज है, मैं कई बार कहता हूँ कि अगर इस तरह के फैलेंज हो, जैसे शबनम की बूंद गिरते जैसा महसूस हो, इस तरह के फैलेंज वालों का पॉलिटिकल रुझान रहता है। जरूरी नहीं व्यक्ति पॉलिटिक्स में जाए, पर इनके पास पॉलिटिक्स में जाने के लिए साइन है तो ये गए हुए, पर उनको बातें करना बहुत आनंद आता है पॉलिटिक्स का। ये उंगली बैंड होती है तो व्यक्ति में धार्मिक भावना होती है। सूर्य की उंगली बड़ी हिम्मती स्वभाव शो करती है, इनके फैलेंज बड़े हैं तो ऐसे लोगों के पास एनालिटिकल पर्सनालिटी भी होती है। उंगलियां छोटी है तो हाथ के नीचे काम करने वालों की संख्या भी ज़्यादा रहती है। एक प्लस पॉइंट दूसरा और है, ये उंगली भी फर्स्ट फैलेंज तक पहुंच रही है, तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, याद शक्ति, मनी मैनेजमेंट, अकाउंट्स, ये सारी चीज़ों में व्यक्ति एक्सपर्ट होता है। और जब ये उंगली और ये अंगूठा अगर व्यवस्थित हो तो बेसिक सफलता व्यक्ति को जीवन में आसानी से प्राप्त होती है। पर सब्जेक्ट यही है पामिस्ट्री में, मैं कई बार कह सकता हूँ, साइन है उसका फल जरूर मिलेगा, पर केवल एक साइन पूरा फल नहीं देती। जब सारे यंत्र एक तरह से अच्छा सुर निकालते तभी ऑर्केस्ट्रा में से एक अच्छा सा गीत बनता है जीवन का। तो ये सारी चीज़ें हैं। अब इनके क्लोजअप की ओर चलते हैं। यहाँ पर देखें तो बुध पर्वत पर खड़ी लाइन है, एक दो, और बुध पर्वत का ये पार्ट थोड़ा सा उभार है, तो व्यक्ति को नाम के प्रति भी ज़्यादा जिज्ञासा रहती है। और बुध पर्वत एक व्यवस्थित पर्वत है, कोई टेंस वाली बात नहीं है, और खड़ी लाइनें भी है, तो बिजनेस सेंस भी व्यक्ति में अच्छा खासा होता है। यहाँ पर ये देखिए, ये fish sign है, इस साइन ने इनको पॉलिटिक्स में इंटरेस्ट दिलाया। और ये जब भी इनकी धन रेखा सुधरेगी, ये ह्यूज लेवल की पैसा कमाएँगे, ये गारंटी, क्योंकि एक व्यवस्थित fish sign है। मैं ये नहीं कहता बहुत बड़ी है, पर करोड़ों रुपया कमाएँगे, और वो भी कौन सा समय आएगा उसके बारे में भी मैं जानकारी दूँगा आपको। मल्टीपल प्रॉपर्टी की साइन भी है, तो एक से अधिक प्रॉपर्टियाँ व्यक्ति बनाता है। और ऐसे भी fish sign वाले का जब धन रेखा सुधर जाएगी तो प्रॉपर्टियाँ तो ऐसे खरीदते जैसे हम सिंग चना खरीदते, इतनी अच्छे पैसे आते हैं इनके पास। तो ये लाभ तो इनको आगे भी मिलने वाला है। यहाँ पर सूर्य पर्वत की ओर जाती धन रेखा है, ये विदेश से धन लाभ की ओर भी इशारा जाता है। हो सकता है इनके संतानों के द्वारा, इनकी वाइफ का भी पाम देखा था मैंने, उसमें भी ये साइन थी, तो हो सकता है विदेश में इनके संतान चले जाए और वहाँ से धन कमाए। एक जुपिटर की ओर जाती रेखा है, ये चार लाभ दिखाती है, पॉलिटिकल, सरकारी, जो भी काम करे बड़े स्तर, मैनेजमेंट, उस तरफ इशारा जाता है। प्लस ससुराल पैसे वाला या शादी के बाद ससुराल पैसे वाला होता है, तो कई लोगों को चारों लाभ मिलते, किसी को तीन, किसी को दो, किसी को एक। ये सारे संकेत तो इनके हाथ में है। इधर साइन है। अब इतने सारे फोटो लेकर मैं आपको बताऊं तो ये जुपिटर पर एक फिश भी बनी हुई है, वो व्यक्ति को ज्ञानी भी बनाती है। और साथ में जो मेरे जान पहचान वाले है उन्होंने ये रिसर्च भी किया है कि जुपिटर पर फिश हो, जुपिटर के पास तो पद भी मिलता है, पॉलिटिकल पद जो इनके पास है ऑलरेडी, वो इन्होंने मेंशन भी किया। यहाँ पर एक लाइन, दो लाइन, तीन लाइन, ये मल्टीपल इनकम की ओर इशारा जाता है। व्यक्ति धार्मिक भी बनता है, पामिस्ट्री एस्ट्रोलॉजी में ध्यान जाता है, इस तरह के मिस्ट्री साइंस में सेवाभावी भी होते हैं। अब पॉलिटिक्स में व्यक्ति सेवाभावी होता ही है और धार्मिकता भी देती है। अंदरूनी मंगल मजबूत है, इस तरह का अंदरूनी मंगल हो तो ऐसे लोग जवानी में और टीनेज में अपशब्दों का प्रयोग करते हैं, और जैसे उम्र बढ़ती है वो कम हो जाता है, फिर एकदम बढ़ेगा बुढ़ापे में, जब हाथ पैर थोड़े से कमज़ोर हो जाते हैं उस समय फिर वो वापस अपशब्दों का प्रयोग चालू करते हैं, पर बीच में कम हो जाता है, पर शरीर की एनर्जी भरपूर रहती है। और ऐसे लोगों को प्रॉपर्टी का लाभ भी अधिक प्राप्त होता है क्योंकि इनका बाहरी मंगल भी अच्छा है। और ऐसे भी fish sign वालों को कब लॉट में प्रॉपर्टियां खरीदते पता नहीं चलता। इन्होंने जो घर का प्रश्न पूछा, जैसे इनकी धन रेखा सुधरेगी बहुत सारी प्रॉपर्टी आएगी, तो वो कोई सब्जेक्ट है ही नहीं इनके हाथ में। इनका जो प्रॉब्लम है वो फेट लाइन का ही प्रॉब्लम है।
तो ये मंगल अच्छे, ये शारीरिक ताकत दे रहा है, ये मंगल व्यक्ति को हिम्मती, जब किसी से मिलते होंगे एनर्जी से मिलते होंगे, और इतने संकटों में भी ये अपने लेवल पर संकटों का सामना कर रहे हैं। किसी व्यक्ति को 35 से लेकर बावन साल के हो जाने तक अगर व्यक्ति पैसा ना कमा पाए तो कैसी पेन होगी। तो ये पैसा तो कमाते होंगे, उसके सामने खर्च हो जाता होगा, इस तरह की भी कंडीशन होती होगी इनके साथ, क्योंकि शुभ साइन तो है, तो कहीं ना कहीं पैसा तो आता ही होगा, पर उसका खर्च का पैमाना रेडी रहता है। चंद्र पर्वत अच्छा है, इस तरह के चंद्र पर्वत वाले व्यक्ति विदेश से संबंध आता ही है, पानी अच्छा लगता है, दूध से बनी चीज़ें अच्छी लगती है। सेकंड चीज़, इनकी जीवन रेखा आगे चलकर चंद्र पर्वत की ओर टच कर रही है, तो हो सकता है कभी विदेश में भी सेटल हो जाए या अपने जन्मस्थल से दूर विकास करते हैं, ये भी एक चीज़ देखी गई है। सेकंड, अच्छे परचेसर होते हैं, वैल्यू फॉर मनी, रिफाइंड सोच होती है, ये सारे गुण व्यक्ति को प्राप्त होते हैं चंद्र पर्वत से। इनके हाथ में एक ग्रेटर ट्रायंगल भी बना हुआ है, तो जब भी पैसा कमाएंगे संपत्ति तो अच्छी खासी जमा कर लेंगे, अच्छी खासी। यहाँ पर कोई प्रॉब्लम संपत्ति का दिख नहीं रहा है क्योंकि शुभ साइन है। शुक्र पर्वत भी काफ़ी उन्नत है, ऐसे लोग कपड़े अच्छे पहनते, अच्छी तरह रहते, गर्मी पसंद नहीं आती, खुद का प्रेजेंटेशन काफ़ी अच्छा रखते, तो ये सारा लाभ तो इनको प्राप्त है। और यहाँ पर भी देखें तो ये इस तरह की साइन बन रही है, ये जब बनती है तो ऐसे लोगों के संतान विदेश में पढ़ने जाते हैं और फिर इनका विदेश में आना जाना होता रहता है, ऐसा मैंने कई लोगों के हाथ में देखा है, और शरीर में एनर्जी भरपूर रहती है। अब इनकी हृदय रेखा देखें तो हृदय रेखा कंप्लीट जुपिटर से शुरुआत हो रही है और यहाँ से चलकर यहाँ पर फ्लड लाइन भी बनी है, तो व्यक्ति दुखी भी हो तो थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। और जिस व्यक्ति की हार्ट लाइन को टच कर गई तो भरोसे लायक इंसान होता है, किसी के पाँच रुपये भी बाकी होंगे, सौ रुपये भी बाकी होंगे तो सामने से देकर आएंगे, इतने भरोसे लायक होते हैं। और हृदय रेखा काफ़ी उत्तम है, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है, थोड़ी सी झंझटें रहेगी पर काफ़ी उत्तम हृदय रेखा है। अब इनकी mind line को भी देखें तो देखिए कितनी सुंदर mind line है, पूरी जुपिटर से स्टार्ट हो रही है और ये चलकर सीधी बहुत आगे तक जा रही है।
जब इतनी अच्छी mind line हो, जुपिटर से टच करती हो, तो व्यक्ति महत्वाकांक्षी होता है और अपनी महत्वाकांक्षा पूरी भी करता है। और ऐसे लोग कोई ना कोई ज्ञान लेने की कोशिश करते ही रहते हैं। इनमें ये भी खासियत होती है, कोई ना कोई ज्ञान लेते ही रहते हैं। रात को सोने के पहले भी चाहे यूट्यूब पर जाओ, गूगल पर जाओ, मैगजीन पढ़ो, बुक्स पढ़ो, कोई ना कोई ज्ञान लेता ही है। टीवी भी देखेंगे तो नॉलेज वाले टीवी देखेंगे, चैनल देखेंगे, तो बुद्धि प्रतिभा के कारण विकास भी अच्छा करेंगे। पर मैंने पहले ही बताया कि ये सारी चीज़ें तो है, ये बेसिक स्वभाव है, पर कहीं ना कहीं प्रॉब्लम हुआ तो वो सॉल्व होता है, तभी हमारे जीवन में विकास होता है। तो ये सारी चीज़ें हैं। अब एक एक करके इनके, इन्होंने जानकारी दी है कि 44 में इनको हेड इंजरी हुई थी और ये जब 50 साल के थे तो इनका एक ऑपरेशन हुआ था, उसमें खून काफ़ी बह गया था और ये क्रिटिकल स्टेज में आ गए थे। और वो कब हुआ था, कैसे हुआ था, उसके बारे में भी हम जानकारी लेंगे। इतनी जानकारी इन्होंने दी है। एक एक करके हम आते हैं उस पर। एक सत्ताईस के आसपास एक राहु रेखा ने काटा, एक थर्टी वन के आसपास राहु रेखा काट रही है, एक थर्टी थ्री के आसपास राहु रेखा काट रही है, एक थर्टी सेवन के आसपास काट रही है, एक फोर्टी टू के आसपास और एक फोर्टी फोर के आसपास। अब ये फोर्टी फोर के आसपास हंड्रेड परसेंट यहाँ छोटा सा डॉट होगा यहाँ पर इस स्टेज पर। तो ये हेड इंजरी इनके जीवन में हुई, क्योंकि राहु रेखा काटती है और उस जगह पर अगर डॉट हो तो ऑपरेशन या कोई ना कोई हाथ पैर टूटना या कोई ना कोई इंजरी होती है। तो ये अगर व्यक्तिगत तौर पर यहाँ पर देखेंगे तो कोई ना कोई छोटा सा डॉट जरूर होगा, हल्का सा। अब ये पचास साल के थे तो इनको ऑपरेशन का सामना करना पड़ा। ये रेखा चलकर यहाँ पर विलीन हो गई और ये बाद में ये जीवन रेखा बन गई इनकी। और ये, ये बावन में ये रेखा विलीन हो रही है और उसके पहले देखिए ये पचास के आसपास एक रेखा ने काटा। जब क्रॉस में काटती है, राहु रेखा सीधी काटती है तो ज़्यादातर आर्थिक नुकसान और डॉट हो तो कोई ना कोई ऑपरेशन या इंजरी की संभावना होती है, और सीधी काटे तो केवल आर्थिक नुकसान या कोई ना कोई तकलीफ आती है जीवन में। अब ये क्रॉस में काटी है पचास के आसपास और ये इतना समय इनके जीवन में लगभग एक डेढ़ महीने का क्रिटिकल गया होगा। क्रिटिकल स्टेज चार पाँच दिन या आठ दिन ही रहता है, पर उस हाथ चीज से गुजरने में हो सकता है डेढ़ महीना निकला हो इनका, क्योंकि एक रेखा ने बड़ी लेवल पर काटा था और क्रॉस में काटा था जीवन रेखा को। और यहाँ पर ये बावन के आसपास, ये जनरली इस तरह की कंडीशन होती है तो भी इस पीरियड में व्यक्ति को कोई पॉजिटिव बदलाव जीवन में होता है, चाहे देश छोड़ता है, चाहे नया घर में जाता है, घर बदलता है, या नए घर, देश या शहर छोड़ता है, तो हो सकता है यहाँ पर कोई ना कोई इनके जीवन में बदलाव भी आए या आने वाला है या आ गया होगा। ये कंडीशन इनके हाथ में दिख रही है, पर जनरली इस तरह की कंडीशन होती है तो ऐसा देखा जाता है। ये सीधी जीवन रेखा आई और यहाँ पर टच कर रही है, पर ये तीन चीज में से कोई ना कोई एक पॉजिटिव चीज इनके जीवन में चांसेस है। एक तो ये बात हो गई, और ये रेखा यहाँ से चलकर ये सीधी चंद्र पर्वत की ओर जा रही है। तो ऐसे लोग अपने जन्मस्थल से दूर विकास करते ऐसा देखा गया। अब ये जन्मस्थल से कितना दूर रह रही ये इनको पता, मुझे जानकारी नहीं है। और विदेश में भी सेटलमेंट के चांस इनके उज्जवल है। अब इनकी धन रेखा को देखें तो ये पूरी सूजन भरी ही है। इसका क्लोजअप है मेरे पास, उस पर चलते हैं हम। ये इनकी धन रेखा का क्लोजअप। अब देखें तो यहाँ पर ये पीरियड इतना अच्छा नहीं गया होगा, ये पीरियड होगा इनके लगभग 24 से लेकर 30 तक का, और एक 30 तक में एक लाइन ने कट किया। उसके बाद थोड़ी सी व्यवस्थित इनकम हुई होगी, दो साल अच्छे, एक आध साल खराब, इस तरह की स्थिति रही होगी। उसके बाद ये यहाँ से जो स्थिति बिगड़ी इस पीरियड से 35 के आसपास से, तो ये अप टू देखिए कहीं पर भी सुकून नहीं है यहाँ तक। ये पूरी फेट लाइन डिस्टर्ब है, पूरी पूरी सूजन भरी रेखा है। तो व्यक्ति अर्न कर ही नहीं पाता, और उसमें भी ये बीच वाला पीरियड तो काफ़ी डेंजर था। ये लगभग होगा पीरियड, ये बीच वाला पीरियड, ये वाला यहाँ तक का ये पीरियड होगा इनके जीवन का लगभग 41 से लेकर 44 या 45 तक का है। ये पीरियड तो काफ़ी खराब रहा होगा इनका। और उसके बाद भी देखिए सुकून नाम की चीज़ ही नहीं है, पूरी सूजन भरी रेखा। अब ये आपको, ये सूजन भरी रेखा आपको किसी किताब में भी नहीं मिलेगी, ये मेरा ही आविष्कार है, मैं छाती ठोक कर कह सकता हूँ, किसी किताब में आपको नहीं मिलेगी। और जीवन में डिस्टर्बेंस के मेजर कारण ये भी रहता है।
ये एक चीज़ हो गई। उसके बाद यहाँ पर एक दो साल इनके जीवन में अच्छा जाएगा। ये पीरियड होगा इनका लगभग पचपन से लेके छप्पन का पीरियड अच्छा जाएगा। उसके बाद भी कहीं ना कहीं यहाँ जैसी कंडीशन है वैसी तो नहीं रहेगी और ये रेखा छप्पन के बाद भी इतनी ग्रोथ नहीं देगी जितनी ये एक्सपेक्ट करते हैं। ये यहाँ तक दो तीन साल इतनी अच्छी ग्रोथ नहीं रहेगी, पर फिर भी जो कंडीशन बिना कमाने वाले से तो अच्छा कमाई होगी, पर पचपन के पहले ये नहीं कमा पाएंगे। पचपन के बाद ही इनके जीवन में इनकम आएगी और fish sign है तो जब भी आएगी अच्छी आएगी। यहाँ पर ये सुधर रही है, छप्पन से लेकर सत्तावन अट्ठावन तक सुधर रही है और उसके बाद तो काफ़ी सुंदर फेट लाइन है। और यहाँ पर भी देखें तो ये पीरियड में काफ़ी सुंदर फेट लाइन है और ये पीरियड है एक, ये उम्र होगी लगभग सिक्सटी टू सिक्सटी थ्री के बाद सुंदर है। और यहाँ पर ये दो फेट लाइन है, ये हो गई सिक्सटी फोर सिक्सटी फाइव के आसपास से। तो बुढ़ापा तो काफ़ी सुंदर इनका जाएगा और ये फेट लाइन अच्छी बन रही है लगभग। इसे भी अच्छी मानना या नहीं मानना ये एक सब्जेक्ट है क्योंकि थोड़ी सी मोटी है, पर 99% ये अच्छी है। कहीं पर ऐसा सूजन जैसा दिख नहीं रहा है, फिर भी मैं दूसरा फोटोग्राफ मंगा लूँगा, उससे देख लूँगा। तो ये है। और यहाँ तक तो इनके जीवन में ग्रोथ न के बराबर है। ये पचपन के आसपास से ग्रोथ मिलेगी एक दो साल, और उसके बाद ये एक छप्पन के आसपास से ग्रोथ मिलेगी। और फिर आगे की कंडीशन के लिए मैं और एक फोटोग्राफ इनके पास मंगवा लूँगा, पर 99% ये अच्छी है फेट लाइन। तो इसके बाद जो भी प्रॉब्लम होगा, जो गया होगा वो ब्याज समेत सूद समेत वापस आ जाएगा। तो ये कंडीशन इनके हाथ में फोटोग्राफ के हिसाब से दिख रही है। तो आशा रखता हूँ इनके सभी प्रश्नों के जवाब इनको मिल गए होंगे और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।